Welcome to all of you. आज इस वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे Shanghai Cooperation Organisation की, जो रिसेंटली मीट हुई है NSAs की, उसके बारे में। नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स यानी कि SCO के जो एट मेंबर स्टेट्स हैं उनके जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर्स हैं उनकी मीटिंग हुई है। इंडिया के जो एनएसए हैं वो है अजीत डोभाल। अजीत डोभाल ने पाकिस्तानी बेस्ड terror groups के अगेंस्ट एक action plan propose किया है। ये जो terror groups हैं ये कौन से हैं? ये है Lashkar-e-Taiba और Jaish-e-Mohammad। अब अगर हम बात करें इंडिया के इस action plan की, तो इस action plan को हम अभी समझेंगे। उससे पहले हम Shanghai Cooperation Organisation की बैकग्राउंड को समझ लेते हैं। Shanghai Cooperation Organisation तो 2001 में स्टैब्लिश हुआ। इससे पहले 1996 में एक शंघाई फाइव ऑर्गेनाइजेशन स्टैब्लिश हुआ था। इस शंघाई फाइव के अंदर फाइव मेंबर कंट्रीज थे, चाइना, रशिया, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तजाकिस्तान। ये जो फाइव कंट्रीज थे इनका एम, यानी कि जो शंघाई फाइव था इसका एम था कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स और डीमिलिटराइजिंग द बॉर्डर्स, बॉर्डर्स को डीमिलिटराइज करना और कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स को बढ़ाना। 2001 में उज्बेकिस्तान ने भी इस ग्रुप को ज्वाइन किया और अब इस ग्रुप का नाम शंघाई फाइव नहीं रहा, इसका नाम चेंज कर दिया गया और ये बना दिया गया SCO, Shanghai Cooperation Organisation. अब ये एक बॉडी बन गई रीजनल कोऑपरेशन की, रीजनल कोऑपरेशन के लिए एक बॉडी बन गई। इंडिया ने SCO को as an observer state join किया 2005 में। 2011 में SCO में एक मेमोरेंडम ऑफ ऑब्लिगेशन पास हुआ जिसके थ्रू नॉन मेंबर स्टेट्स को SCO का मेंबर बनाने के लिए अलाउ किया गया। इंडिया ने मेंबरशिप के लिए अप्लाई किया। इनिशियली चाइना ने सपोर्ट नहीं किया, चाइना रिलेक्टेंट था, लेकिन रशिया इंडिया को फेवर करता था, इंडिया को रशिया ने सपोर्ट किया क्योंकि इंडिया को रशिया एक रीजनल बैलेंसर के तौर पे देखता है। ऊफा समिट हुई 2015 में, इंडिया और पाकिस्तान को as a member state admit कर लिया गया। SCO में एट मेंबर स्टेट हैं, जो करंट पोजीशन है SCO में एट मेंबर स्टेट हैं, India, China, Pakistan, Russia, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Tajikistan और उज्बेकिस्तान। यहाँ एक ध्यान देने वाली बात यह भी है कि जो सेंट्रल एशिया है, सेंट्रल एशिया की फोर कंट्रीज इसमें हैं, उनमें से केवल एक कंट्री नहीं है, वो है तुर्कमेनिस्तान। सेंट्रल एशिया का अगर आप मैप देखेंगे तो तुर्कमेनिस्तान SCO का मेंबर नहीं है, बाकी फोर स्टेट इसका मेंबर है।
अब हम लोग बात करते हैं कि इंडिया के लिए इस SCO का क्या यूज़ है। ये जो Shanghai Cooperation Organisation है ये इंडिया को सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्ट करने में हेल्प करता है। यहाँ इंडिया अपनी connect Central Asia policy promote कर सकता है। क्यों कर सकता है? क्योंकि इंडिया और सेंट्रल एशिया के बीच में कोई डायरेक्ट कनेक्टिविटी तो है नहीं, लेकिन सेंट्रल एशिया की जो मेंबर कंट्रीज हैं, यानी कि सेंट्रल एशिया में जो कंट्रीज हैं वो SCO की मेंबर हैं, और यहाँ से इंडिया को एक प्लेटफॉर्म मिल जाता है ताकि इंडिया सेंट्रल एशिया के साथ कनेक्ट कर सके। अब दूसरी बात ये कि यहाँ इंडिया अपनी कनेक्ट सेंट्रल एशिया पॉलिसी भी प्रमोट कर लेगा। दूसरा, इंडिया अपना कॉमर्स एक्टिविटी भी बढ़ाएगा और कनेक्टिविटी भी बढ़ा लेगा। तो ये जो action plan propose हुआ है ये क्या है? अब ये जो Lashkar-e-Taiba और Jaish-e-Mohammad हैं ये इंडिया के अंदर बहुत सारे टेरर अटैक्स के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं, specially union territory of Jammu and Kashmir में। Lashkar-e-Taiba और Jaish-e-Mohammad दोनों ही टेरर अटैक्स के लिए रेस्पॉन्सिबल हैं। अगर हम रिसेंट टेरर अटैक देखें तो पुलवामा में जो टेरर अटैक हुआ था उसमें Jaish-e-Mohammad का हाथ था, यानी कि Jaish-e-Mohammad उसमें इन्वॉल्व था। अब अगर हम बात करें ये जो action plan Ajit Doval ने प्रपोज किया है ये क्या है, सबसे पहला तो ये है कि जो भी यूनाइटेड नेशन के थ्रू डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, ध्यान से समझिएगा, यूनाइटेड नेशंस के थ्रू डेजिग्नेटेड टेररिस्ट हैं, उन टेररिस्ट के ऊपर फुल सैंक्शंस लगाना और यूनाइटेड नेशंस के रेजोल्यूशंस को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट करना। सेकंड पॉइंट क्या है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स जो अवेलेबल हैं किस चीज़ के लिए, टेरर फाइनेंसिंग को काउंटर करने के लिए, उन इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को अडॉप्ट किया जाना चाहिए। इसके अलावा यहाँ क्या प्लान प्रपोज किया गया है कि टेररिस्ट अब न्यू टेक्नोलॉजीज अडॉप्ट कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल ड्रोन, और वो सभी इन सब का मिसयूज ही करते हैं। Dark web, artificial intelligence, blockchain technology, social media, तो ये जो न्यू टेक्नोलॉजीज टेररिस्ट अडॉप्ट कर रहे हैं इन टेक्नोलॉजीज को मॉनिटर करना, यानी कि कोई भी ऐसी टेक्नोलॉजी टेररिस्ट के हाथ में ना जाए जिसका वो मिसयूज करें, तो इन टेक्नोलॉजीज को क्या करना है, मॉनिटर करना है। तो ये action plan किसने प्रपोज किया है, अजीत डोभाल ने प्रपोज किया है। तो एक बार और हम लोग देख लेते हैं कि action plan क्या प्रपोज किया गया था। सबसे पहला तो ये कि भाई यूएन रेजोल्यूशन का फुली इंप्लीमेंटेशन होना चाहिए। दूसरा, टेरर फाइनेंसिंग को कंट्रोल करने के लिए इंटरनेशनल स्टैंडर्ड अडॉप्ट किए जाने चाहिए। तीसरा, जो टेक्नोलॉजीज़ हैं जिनका मिसयूज टेररिस्ट कर रहे हैं उनके ऊपर कंट्रोल किया जाना चाहिए, यानी कि उनको मॉनिटर किया जाना चाहिए। अब प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से क्या क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है? प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक तो SCO क्या है, SCO के जो मेंबर स्टेट्स हैं वो, और ये action plan क्या था। साथ साथ चूंकि यहाँ टेरर फाइनेंसिंग का टर्म आ रहा है इसलिए एफएटीएफ भी इंपॉर्टेंट हो जाता है, फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स।
अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे स्टेटहुड की, जो रिसेंटली इशू चल रहा है Union Territory of Jammu and Kashmir का, उसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। So thanks for watching this video lecture, thank you.